स्वागत करता हूं दोस्तों मेरे YouTube channel पे kapil talreja। मैं रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों कि अगर आपने मेरा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं वो आप तक पहुंचा सकूं। ठीक है दोस्तों, आप प्लीज़ नोट कीजिएगा जो मैं अभी आपको पाथ बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको गूगल में जाना पड़ेगा। वहाँ पर आपको टाइप करना है appleसरकार.mahaonline.gov.in। ठीक है दोस्तों, कुछ इस तरह से आपका पेज ओपन होगा दोस्तों। यहाँ पर ऊपर लिखा आएगा Maharashtra right to public services act. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों जो भी लोग नए हैं वहाँ उनके यहाँ पे लिखा हुआ है create your profile with this portal to apply online for notified services. ठीक है दोस्तों, मैं एक थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर देता हूँ कि इसमें आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। न्यू यूज़र रजिस्टर here में जाना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों देखिए create your profile with this portal to apply online for notified services under Maharashtra right to public services act 2015। तो यहाँ पे दोस्तों दो ऑप्शन है, ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2। ठीक है दोस्तों, इसमें आपको ऑप्शन 2 में जाना है जहाँ पे लिखा हुआ है upload complete self detail, photo identity proof, address proof once and create your own user profile using OTP, one time password verification on your mobile number. ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला पहला जो आया है वो है एप्लीकेंट डिटेल आया हुआ है। यहाँ पे सैल्यूटेशन में जाना है। ठीक है, यहाँ पे कुमार है, मिस्टर है, मिसेज है, श्रीमती है, श्री है, वो आपको लिखना है। यहाँ पे जो भी नाम है आपको पूरा नाम लिखना है दोस्तों। सपोज मैं एग्जांपल लिखता हूँ दोस्तों। मज़ेदार बात यह है कि जो भी आप यहाँ पे इंग्लिश में लिखेंगे वो मराठी में ऑटोमेटिकली टाइप हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसके बाद थोड़ा सा मैं और आगे जाता हूँ। यहाँ पे फादर सैल्यूटेशंस में लिखना है, जो भी यहाँ पे फादर्स का आपका नाम रहेगा वो आपको टाइप करना है। डेट ऑफ बर्थ उनका और एज।
gender, occupation. ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपका डिटेल जो है वो फर्स्ट एप्लीकेंट में पूरा हो जाएगा। मैं रिपीट करता हूँ, सैल्यूटेशन, फुल नेम आपका मराठी में आ जाएगा, फादर्स सैल्यूटेशन, फादर्स का भी नेम आ जाएगा, उसमें डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है, आपका एज डालना है, जेंडर, ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन में जो भी आपका है दोस्तों, बिजनेस है तो बिजनेस, या जो भी आपका ऑक्यूपेशन है, सर्विस है तो सर्विस। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, स्टूडेंट है या टीचर है, प्रोफेसर, प्राइवेट सर्विस। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एप्लीकेंट का एड्रेस लिखना है दोस्तों हमें। यहाँ पे आप जो भी एड्रेस लिखेंगे ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट मराठी में टाइप हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, एड्रेस लिखने के बाद जो आपका स्ट्रीट है वो आपको लिखना है। ठीक है दोस्तों, सेक्शन लिखना है, बिल्डिंग का आपको नीचे नाम लिखना है, लैंडमार्क यानी जो भी आपकी फेमस जगह है वो आपको यहाँ पे लिखना है, डिस्ट्रिक्ट लिखना है। ठीक है दोस्तों, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, उसके बाद जो भी आपका तालुका है वो लिखना है, विलेज लिखना है, उसके बाद पिन कोड लिखना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तीसरा जो है यहाँ पे इजी है काफ़ी, मोबाइल नंबर आपको डाल के यहाँ पे सेंड OTP करना है। सेंड OTP करने के बाद में एक वन टाइम पासवर्ड आएगा आपके मोबाइल में, वो यहाँ पे आपको डालना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए जो भी रेड कलर का टिक है, जो भी रेड कलर का यहाँ पे स्टार है, रेड कलर का जो भी ऑप्शन है वो आपको टिक करना है दोस्तों, वो आपको डालना ही है। पैन कार्ड है वो आपको डालना है, UID number है, तो आपको यहाँ पे यूज़र ID और पासवर्ड आपको डालना है। यूज़र ID आपको डालने के बाद, ठीक है दोस्तों, पासवर्ड डालने के बाद कंफर्म पासवर्ड आपको डालना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अपलोड फोटोग्राफ्स में इंस्ट्रक्शंस कुछ दिए हुए हैं, उसमें आपको बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा। The size of the photograph should be fall between 5 KB to 10 KB। ये थोड़ा सा ट्रिकी है दोस्तों, ये पेंट में आपको जाके कर सकते हैं या फिर रिसाइज करके ऐप आता है उसमें भी आप कर सकते हैं। ये खाली चार बातों का आपको लिख के रखना पड़ेगा। पहली बात है the size of the photograph should be fall between 5 KB to 10 KB। जो भी फोटोग्राफ की साइज़ है वो 5 KB to 10 KB होनी चाहिए। Second, photograph format should be JPG। ये काफ़ी ईजी है, JPG format होना चाहिए। The width of the photograph should be 160 pixel. ठीक है दोस्तों, 160 पिक्सल आपका होना चाहिए दोस्तों।
The height of the photograph should fall between 200 to 212 pixel. जो भी फोटोग्राफ की हाइट है दोस्तों वो 200 से 212 पिक्सल होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये आप एक बार नोट करके उसके से हिसाब से ही आपको यहाँ पे फ़ोटो यहाँ पे डालना है दोस्तों। ये थोड़ा सा आपका टाइम कंज्यूमिंग लगेगा, लेकिन अगर आप ये समझ के करेंगे तो आपका फटाफट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप फाइल आप अपना फ़ोटो अपलोड कर देना। उसके बाद दोस्तों प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में कोई भी एक आपको डॉक्यूमेंट देना है। पैन कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया। ठीक है दोस्तों, आधार कार्ड आप दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस आप दे सकते हैं, गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट आईडी या RSBI card भी आप इसमें दे सकते हैं दोस्तों। प्रूफ ऑफ एड्रेस, इसमें दोस्तों आप राशन कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं, आधार कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग कार्ड लाइसेंस आप दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड आप दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, extract of 7/2 and property tax receipt आप दे सकते हैं, प्रॉपर्टी एग्रीमेंट कॉपी आप देख सकते हैं, water bill, electricity bill, telephone bill, rent receipt. ठीक है दोस्तों, तो इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे जो मेन बात थी वो आप नोट कर लीजिएगा। The size of the document, यानी कि जो भी आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं उसकी जो साइज़ होनी चाहिए वो 75 KB to 100 KB ही होनी चाहिए, तो ही वो एक्सेप्ट करेगा। ठीक है दोस्तों, the size of the document between 75 to 100 KB। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपको I accept करके टिक करना है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे रजिस्टर करना है दोस्तों। रजिस्टर के बाद ही आप कोई भी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो जो है यहाँ तक अच्छा लगा होगा तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबाइएगा। और प्लीज़ कंटिन्यू रखिए, मैं अभी आपको बताऊंगा कि आप सर्टिफिकेट्स कैसे निकालेंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग यहाँ पे जो सर्टिफिकेट निकालने वाले हैं वो है property card Mumbai suburban district after arae verification. ठीक है दोस्तों, इसका डिपार्टमेंट का हम नोट कर लीजिएगा, वो है लैंड रिकॉर्ड डिपार्टमेंट। ठीक है दोस्तों, ये जब भी आप साइन अप करेंगे उसके बाद साइन इन करेंगे तो आपको वहाँ पे काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स के नाम ओपन हो जाएंगे। तो अगर आपको डिपार्टमेंट का नाम याद होगा दोस्तों तो सर्टिफिकेट आप इजीली पहुँच पाएंगे। तो आप लिख लीजिएगा दोस्तों, लैंड रिकॉर्ड डिपार्टमेंट के अंदर आता है।
ठीक है दोस्तों, मैं एक बार आपको अंदर जाके दिखा देता हूँ कि कौन से कौन से डॉक्यूमेंटेशन आपको अपलोड करने हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सर्टिफिकेट का नाम भी आ गया है, property card Mumbai suburban district after area verification, arae verification. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी एक आपको देना है, उसमें से एक है सेल्फ आईडी प्रूफ। ठीक है दोस्तों, तो इसमें आपको टाइम लिमिट दिया हुआ है 60 डेज़ का। तो जैसे आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो रजिस्ट्रेशन का मैसेज आएगा दोस्तों। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है दोस्तों, मैंने इसी वीडियो में आपको पहले बताया हुआ है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। Thank you.